Hello everyone, Gautam online study YouTube channel में आपका स्वागत है। तो आज आपके लिए मैं लेके आया हूँ प्रमुख बैंकिंग दरें, ठीक है, जो कि 1 अगस्त 2018 के बाद की, ठीक है, अपडेटेड है। तो आप वीडियो से लास्ट तक जुड़े रहें, बीच में छोड़ के ना जाएं, वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं रहेगा, ठीक है। ये आपके ओनली करंट एग्जाम, जो आपके आने वाले एग्ज़ाम हैं अभी, उसके लिए है, क्योंकि यह परिवर्तनशील रहता है, बदलता रहता है, ठीक है, बैंकिंग रेट। तो आइए देखते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए हमारे रेड बटन पे क्लिक कर लें और साथ में बेल आइकन पे क्लिक कर लें, जिससे कि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, और अपने सभी फ्रेंड्स को शेयर ज़रूर करें वीडियो को, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम देखते हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर कौन है, ये जान लेते हैं। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर हैं उर्जित पटेल, ठीक है। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर उर्जित पटेल ने मौद्रिक नीति की समीक्षा में 1 अगस्त 2018 चालू वित्त वर्ष 2018-19 हेतु तीसरी द्वैमासिक मौद्रिक नीति में जीडीपी ग्रोथ रेट 7.4 परसेंट रहने का अनुमान लगाया है, ठीक है। और इसी के साथ बैंकिंग दरों में भी बदलाव किए हैं, ठीक है। तो क्या देखा आपने कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर कौन है? उर्जित पटेल हैं, जो मौद्रिक नीति की समीक्षा में 1 अगस्त 2018 चालू वित्त वर्ष 2018-19 हेतु तीसरी द्विमासिक मौद्रिक नीति में जीडीपी ग्रोथ रेट 7.4 परसेंट रहने का अनुमान लगाया है और बैंकिंग दरों में भी बदलाव किए हैं। तो आइए हम जानते हैं कौन-कौन से बदलाव किए हैं बैंकिंग रेट में, एक एक करके देखेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं रेपो रेट। तो रेपो रेट कितना है वर्तमान समय में? तो 6.50, 6.50 परसेंट रेपो रेट है, ठीक है। फिर नेक्स्ट आता है रिवर्स रेपो रेट। तो रिवर्स रेटो, रेपो रेट कितना है? रिवर्स रेपो रेट वर्तमान में 6.25 परसेंट, ठीक है। रेपो रेट 6.50 और रिवर्स रेपो रेट 6.25 परसेंट, ठीक है। फिर नेक्स्ट देखें बैंक रेट। तो बैंक रेट क्या है वर्तमान समय पर? 6.75 परसेंट, ठीक है, बैंक रेट है। फिर नेक्स्ट देखें तो MSF rate, marginal standing facility rate, ठीक है, तो ये कितना है? 6.75 परसेंट है वर्तमान समय में S F M S F rate, ठीक है, 6.75 परसेंट। फिर नेक्स्ट है सी आर सी आर आर, ठीक है, कैश रिजर्व रेशियो, तो ये कितना है? 4.00 परसेंट यानी 4 परसेंट है सी आर आर वर्तमान समय में। और फिर नेक्स्ट है एस एल आर, ठीक है, तो एस एल आर कितना है वर्तमान समय में? तो 19.50 परसेंट एस एल आर है, ठीक है।
तो मैंने आपको आज बैंकिंग रेट के बारे में जानकारी दी, ठीक है। तो अगर आपको अच्छा लगा हो ये वीडियो, ज़्यादा लंबा नहीं था वीडियो क्योंकि जानकारी बहुत ज़्यादा नहीं थी इसमें, ठीक है। तो ये क्या है कि अपडेटेड रहता है, अभी वर्तमान समय में इतना है, आगे चल के चेंज भी होगा, कुछ ऊपर नीचे हो सकता है, इसलिए ये आपके आने वाले करंट जो अभी एग्ज़ाम है उसमें इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके बाद ये बदल सकता है, ठीक है। तो आप अभी के लिए याद रखें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि चैनल के अपडेट आपको मिलती रहे, ठीक है फ्रेंड्स। और वीडियो को शेयर करें अपने सभी फ्रेंड्स को, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जानकारी मिल सके और वो चैनल से जुड़ सकें। तो थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ।